Hello friends, welcome to my channel Radhe Radhe. तो आज हम क्रोशिए से बाल गोपाल जी की ड्रेस बनाएंगे, चार और पाँच नंबर की, और इसे आप सभी साइज़ में बना सकते हैं। और छोटी और बड़ी कैसे बनाते हैं इसका हिसाब भी मैं लास्ट में बता दूंगी। तो चलो बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने चार नंबर कान्हा जी की चोली बना करके रखी है, लेकिन ये ड्रेस चार और पाँच नंबर दोनों को आ जाएगी। तो इसके चोली के एंड में मेरे पास इक्कीस डबल क्रोशिया है और मैंने चौदह नंबर का क्रोशिया लिया है। मेरा फ्रेंड, मेरे हमेशा कोई ना कोई फ्रेंड पूछता रहता है कि आपने क्रोशिया कितने नंबर का लिया है, इसीलिए मैं अब हर वीडियो में बता ही देती हूँ। ये चौदह नंबर का क्रोशिया है और यहाँ पर हम कलर चेंज करेंगे। देखिए मैंने वाइट कलर की चोली बनाई है और यहाँ पर रेड डाला है, तो यहाँ पर हम ये फिरोजी कलर डालेंगे। तो यहाँ पर धागा चेंज कर देंगे। देखिए ये वाला धागा यहाँ पर हम चोली के साइड में आ गए हैं स्लिप स्टिच से, क्योंकि हम बीच में से घेरा स्टार्ट नहीं करते हैं। चोली के साइड में हम स्लिप स्टिच से आ जाते हैं। इसके बाद हम यहाँ पर साइड से घेरा स्टार्ट करते हैं। बीच में से घेरा स्टार्ट करेंगे तो चोली में घेरे में झोल आएगा, इसीलिए हम साइड में से ही स्टार्ट करेंगे। तो इस तरह से धागा स्टार्ट हो गया। अब अगली वाली चेन में जा कर के एक बार सिंगल क्रोशिया कर दिया। इस वाइट को और इस फिरोजी को दोनों को खींच लेंगे और दोनों धागे साथ ले लेंगे। अब हम तीन चेन बनाएंगे, सॉरी दो ही चेन बनाएंगे। हम पहली रो हाफ डबल क्रोशिया की बनाएंगे। तो इसमें हम फिर से जहाँ पर दो चेन बनाई थी इसी होल में जा कर के एक बार हाफ डबल क्रोशिया किया और अब अगली वाली चेन में जा कर के फिर से हाफ डबल क्रोशिया किया। और हाफ डबल क्रोशिया किसे कहते हैं, लूप लिया, होल में डाला, निकाला, तीनों को एक साथ निकाल दिया, इसे हम हाफ डबल क्रोशिया कहते हैं। फिर से इसी होल में फिर से एक बार हाफ डबल क्रोशिया करेंगे। एक चेन में दो बार करेंगे, एक में एक, एक बार करेंगे। तो अब अगली वाली चेन में एक बार करेंगे हाफ डबल क्रोशिया और फिर से दूसरी चेन में दो बार करेंगे। तो इसी तरह से आप ये पूरा राउंड कंप्लीट कर लीजिए। देखिए इस तरह से दो बार एक बार। देखिए मेरा राउंड पूरा हो गया। और यहाँ पर हमने दो बार बनाई थी शुरू में, तो आखिरी बार हमारा एक बार आए, इसीलिए एडजस्ट करने के लिए मैंने एक यहाँ पर स्किप कर दी है। आपका एडजस्टमेंट होना चाहिए दो बार और एक बार, तो इसी तरह से आना चाहिए, दो दो बार साथ नहीं लेनी है। इसीलिए एडजस्ट करने के लिए आप एक को छोड़ सकते हैं या तो एक बढ़ा भी सकते हैं। तो यहाँ पर हम दूसरी चेन में जा कर के स्लिप स्टिच कर देंगे और अब हम यहाँ पर ही तीन चेन बनाएंगे और अगले वाले में दो बार डबल क्रोशिया करेंगे। अब हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। डबल क्रोशिया किसे कहते हैं? लूप लिया, होल में डाला, निकाला, दो में से एक किया, दो में से एक किया। तो ये दो हमारे हाफ डबल क्रोशे थे, इसके ऊपर हमने तीन बना दिए। देखिए एक हमारे तीन की चेन, दूसरे के ऊपर दो बार बनाया। अब हम इस तरह से लूप लेकर के ये जो हमारा एक हाफ डबल क्रोशिया था इसे हम पूरा उठा लेंगे, चेन में नहीं डालेंगे। देखिए यहाँ से हम डाल करके इस तरह से पूरा उठा लेंगे और यहाँ पर डबल क्रोशिया करेंगे। तो ये हमारा एक उभरा हुआ क्रोशिया आएगा। देखिए इसमें हमारी जैसे लाइन बनी है एक इस तरह की, वैसी लाइन हमारी यहाँ पर बनेगी। तो अब हम अगले वाले में जा कर के फिर से डबल क्रोशिया करेंगे और दूसरे वाले में जा कर के दो बार करेंगे। एक हो गया, इसी चेन में दूसरी बार करेंगे। तो देखिए दो में से तीन हो गए, एक दूसरे के ऊपर दो। और अब हम हाफ डबल क्रोशिया जो हमारा था इसे हम इस तरह से उठाएंगे और इसके ऊपर उभरा हुआ डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। अब हम आगे फिर से दो में से तीन कर देंगे जैसे हमने आगे बनाया था इसी तरह से, दूसरे के ऊपर दो बार। तो ये हमारे दो में से तीन हो जाएंगे। तो इसी तरह से आप ये राउंड पूरा कंप्लीट कर लीजिए। और याद रहे एक जो हमने हमें ये हाफ डबल क्रोशिया के ऊपर जो बनाना है ये उभरा हुआ डबल क्रोशिया, इसे हम खींच करके थोड़ा सा लंबा रखेंगे क्योंकि वरना इसमें खींचाव आएगा। थोड़ा सा हम खींच करके लंबा बनाएंगे, इसके साथ आ जाए इतना लंबा। तो देखिए हमारा राउंड पूरा हो गया। मैंने यहाँ पर उभरा हुआ डबल क्रोशिया भी बना लिया और अब हमें यहाँ पर ज्वाइंट करना है। ये हमने तीन चेन बनाई थी, इसमें तीसरी चेन में जा करके स्लिप स्टिच कर देंगे और यहाँ पर फिर से तीन चेन बनाएंगे। और ये जो हमारे तीन डबल क्रोशे थे इसके ऊपर अब हमारे चार हो जाएंगे। जब हमारा आखिरी वाला डबल क्रोशा होगा इसके ऊपर हम दो बार बनाएंगे तो इसे ये चार हो गया। देखिए नीचे तीन था, ऊपर चार हो गए। आखिरी वाले के ऊपर हम दो बार बनाएंगे। और ये जो उभरा हुआ डबल क्रोशिया था हमारा इसे हम इस तरह से देखिए पूरा उठाएंगे, नीचे से डालेंगे और यहाँ पर से इस तरह से डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये लाइन हमारी इसी की तरह बनेगी। ये तीसरा, तीसरे के ऊपर हम दो बार बनाएंगे और उभरा हुआ डबल क्रोशिया इस तरह से उठाएंगे और ऐसे बनाएंगे। तो ये हमारे तीन के ऊपर चार बन जाएंगे और आगे हम जब जाएंगे तब हमारे चार के ऊपर पांच बन जाएगी। तो इसी तरह से यह घेरा हमारा बढ़ता जाएगा।
हर एक कली के बीच में एक डबल क्रोशिया हमारा बढ़ता जाएगा। देखिए इस तरह से, देखिए हमारा तीन था, इसके ऊपर चार आ गया। तो इसी तरह से राउंड भी आप बना लीजिए। तो देखिए हमारा तीसरा राउंड पूरा हो गया। यहाँ पर तीसरी चेन में जा कर के स्लिप स्टिच कर देंगे। एक, दो और तीन, तीन चेन बना लेंगे और फिर से इसी तरह से हम डबल क्रोशा कर लेंगे। पहले हम जैसे बनाते थे, अब यहाँ पर चार है हमारा तो ये पाँच हो जाएगा। आखिरी वाले डबल क्रोशे के ऊपर दो बना लेंगे तो हमारे चार में से पाँच हो जाएंगे। और उभरा हुआ डबल क्रोशा है इसके ऊपर इसी तरह से बनाएंगे। तो देखिए पहले हमारे दो थे, फिर तीन, फिर चार, फिर पाँच। तो इसी तरह से आप जितना भी घेरा बढ़ाना चाहे इतना इसी तरह से बनाना है। आखिरी वाला जब डबल क्रोशा आपका आए उसके ऊपर आप दो बना लीजिए तो आपका घेरा ऐसे ही बढ़ता जाएगा। देखिए यहाँ पर मैंने एक पहली हमारी जो रो है वो हाफ डबल क्रोशे की है, फिर एक, फिर दो, तीन और चार, चार मैंने डबल क्रोशे की और एक हाफ डबल क्रोशे की, तो टोटल रेड हमने इसमें पाँच बनाई है। तो इसमें भी हम पाँच बना लेंगे। ये चौथी है हमारी, तो अगली वाली इसके बाद एक बना लेंगे, तो इसके ऊपर हमारे छः छः डबल क्रोशे आएंगे। तो इसी तरह से आप आ, मैंने मैं आपको पांच राउंड करके दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने पांच राउंड बना लिए, हमारा पांचवा राउंड पूरा भी हो गया। और यहाँ पर तीसरी चेन में स्लिप स्टिच कर देंगे इस तरह से। और अब हमें यहाँ पर वाइट धागा स्टार्ट करना है। आप घेरा जितना भी रखना चाहे इतना आप बढ़ा सकते हैं। मैंने पांच ही राउंड बनाए हैं, आप चाहे तो कम या ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं, आपको जितना भी घेरा रखना है। अब हम ये राउंड बनाएंगे। तो यहाँ पर हम वाइट धागा स्टार्ट करेंगे और ये धागा हम रहने देंगे, इसे हमारा वर्क अभी बाकी है। इस वाइट को ही साथ में ले लेंगे ताकि हमारी नोट नहीं लगानी पड़ेगी। और अब हम यहाँ पर अगली वाली में जा करके एक बार सिंगल क्रोशा कर देंगे तो ये हमारा वाइट धागा स्टार्ट हो गया। और इसके बाद हम यहाँ पर दो चेन बनाएंगे, तो एक हमारा सिंगल क्रोशा और दो हमारी चेन, तो ये तीन के हाइट के लिए हो गया, ये डबल क्रोशे की हाइट के लिए हो गया, तीन चेन लिए इसलिए। और अब हम अगली वाली में डालेंगे और इस तरह से निकालेंगे और एक में से दो करेंगे और दो लूप रहने देंगे, फिर से लूप लेंगे, अगले वाले में डालेंगे और आगे के दो निकाल देंगे। और अब हम तीनों को एक साथ निकाल देंगे। तो इस तरह से तीन डबल क्रोशे हो गए अब हमारे। और यहाँ पर हम पांच चेन लेंगे, दो तीन चार और पाँच। और अब हम फिर से इस तरह से लूप लेंगे, यहाँ पर कोई स्किप नहीं करनी है। यहाँ पर तो इसी तरह से हम यहाँ पर लिया था तो इसकी नेक्स्ट में जा करके डबल क्रोशिया बनाएंगे, आगे के दो निकाल देंगे, दो लूप हमारे क्रोशे में रहने चाहिए। अब हम फिर से इस तरह से करेंगे, आगे के दो निकाल दिए। अब हम तीसरी चेन में डालेंगे, फिर से आगे के दो निकाल दिए। हमारे क्रोशे में टोटल चार रहने चाहिए। इसके बाद हम चारों को एक साथ निकाल देंगे। तो इसी तरह से हम हम फिर से बनाएंगे, एक दो तीन चार और पाँच, पाँच चेन ली, अगली वाली में जा कर के आगे के दो निकाल देंगे, फिर से लेंगे, फिर से दो निकाल देंगे, फिर से और फिर से। तो ये चार हो गए हमारे और डबल क्रोशे हमारे तीन हो गए। फिर से लूप लेकर के सारे धागे एक साथ निकाल देंगे, पांच चेन बना लेंगे, दो तीन चार और पाँच। तो इसी तरह से आप ये राउंड कंप्लीट कर लीजिए। तो देखिए हमारा वाइट राउंड पूरा हो गया। यहाँ पर एक चेन हमारे पास बची है तो मैंने स्किप कर दी, क्योंकि ये हमारे तीन तीन के लिए हम काउंट करें तो ये हमारी रह जाती है, तो मैंने रहने दी एक चेन। और यहाँ पर मैंने बीच में पांच चेन बताई थी, सॉरी मैंने पांच नहीं ली है, यहाँ पर बीच बीच में चार ही चेन बनाई है, क्योंकि पांच लेती थी तो इसमें बीच में मुड़ती थी थोड़ी सी। तो आप ये देख लीजिए, अगर आपको खिंचाव आता है तो आप पांच ले लीजिए, वरना आप चार चार ही बनाइए। तो मैंने चार चार ही बनाई है इस राउंड में। और यहाँ पर हम तीसरी चेन में जा करके स्लिप स्टिच कर देंगे इस तरह से। और अब हम यहाँ पर फिर से आगे एक बार स्लिप स्टिच कर देंगे और इस होल तक जाएंगे। तो यहाँ पर से हम फिर से हमारा फिरोजी धागा स्टार्ट कर देंगे। ये हमने पीछे से काटा नहीं था तो ये हमारा शुरू ही है। तो यहाँ से इस तरह से हम शुरू कर देंगे और एक दो और तीन चेन बनाएंगे और यहाँ पर फिर से इसी तरह से बनाएंगे। दो आगे के निकाल दिए, फिर से क्रोशे में डाला, दो निकाल दिए। यहाँ पर हमने तीन तीन बनाए थे तो यहाँ पर हम ये साथ चार बार बनाएंगे। तो देखिए हमारा तीन की चेन मिला करके चार हो गया। और अब हम चारों को एक साथ निकाल देंगे और दूसरे राउंड में हम पांच चेन बनाएंगे, दो तीन चार और पाँच। तो अगले वाले में जा कर के फिर से आगे के दो निकाल दिए। इसी तरह से हम चार चार करेंगे।
ये तीन हो गए और ये चार हो गए। तो अब हमारे पांच धागे हमारे क्रोशे में होने चाहिए, पांचों को एक साथ निकाल देंगे। अब हम फिर से पांच चेन लेंगे, तीन चार और पाँच। अब हम अगले वाले में जा कर के फिर से इसी तरह से बनाएंगे। तो आप ये राउंड इसी तरह से कंप्लीट कर लीजिए। देखिए आगे के दो दो ही निकालने हैं हमें, लूप लेकर के इसमें डालना है और आगे के दो निकाल देंगे। तो इसी तरह से आप ये राउंड बना लीजिए, पाँच पाँच चेन और चार चार हमारे इस तरह के डबल क्रोशे। तो ये हमारा राउंड पूरा हो गया। यहाँ पर मैंने पांच चेन बना ली। अब तीसरी चेन में जा कर के स्लिप स्टिच कर देंगे और आगे भी एक बार स्लिप स्टिच कर देंगे और यहाँ पर होल में जा कर के वाइट धागा स्टार्ट कर देंगे इस तरह से। और अब हम यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे और जैसे हमने नीचे बनाया था इसी तरह से हम आगे के दो निकालते जाएंगे। ऐसे ही हमने नीचे पहले तीन बार बनाया था, फिर चार बार बनाया और यहाँ पर हम इस तरह के डबल क्रोशिए पांच बार बनाएंगे। देखिए पांचों को एक साथ निकाल दिए। अब हम पांच चेन लेंगे, चार और पाँच। अगर आपको ऐसा लगता है कि खिंचाव आता है तो आप छः चेन भी बना सकते हैं। फिर से इस तरह से थोड़े थोड़े से लंबे स्टिच लेने हैं, इस तरह से खींच करके थोड़ा सा लंबा कर लीजिएगा, बहुत छोटा छोटा मत बनाइएगा। चार हो गए और ये पाँच हो गए। तो धागे हमारे क्रोशे में छः आ जाएंगे। छः के एक साथ निकाल दिए, पांच चेन बनाएंगे। फिर से अगले में जा कर के सेम इसी तरह से बनाएंगे। तो ये राउंड भी हमारा इसी तरह का होगा। अब इसके बाद हम आखिरी राउंड वाली फ्रिल बनाएंगे। सॉरी, तो ये हमारा पांच बार हो गया। अब हम सारे धागे एक साथ निकाल देंगे, फिर पांच चेन बनाएंगे। तो इसी तरह से ये बनेगा हमारा पूरा राउंड। तो आप बना लीजिए। तो ये हमारा वाइट राउंड पूरा हो गया। यहाँ पर हम तीसरी चेन में जा कर के स्लिप स्टिच कर देंगे इस तरह से। और अब हम आगे और भी एक स्लिप स्टिच करेंगे। अब हम धागा चेंज कर देंगे यहाँ पर से। अब हम आखिरी वाला राउंड बनाएंगे, ये जो हमारा फ्रिल वाला है वो।
तो यहाँ पर हम फिरोजी धागा फिर से स्टार्ट कर देंगे इस तरह से, और अब हम तीन चेन बनाएंगे। और यहाँ पर ये वाइट धागा आप साथ में ले लेंगे क्योंकि अब वाइट की हमें नोट नहीं लगानी पड़ेगी, इसके साथ थोड़ी देर हम रखेंगे। तो एक हमारे तीन की चेन, दो हमारे डबल क्रोशे, तो ये टोटल तीन हो गए हमारे तीन की चेन मिला करके। तो अब हम यहाँ पर चार चेन बनाएंगे और यहाँ पर ये जो पहला वाला डबल क्रोशिया है इसके ऊपर इसे दो लूप उठा करके सिंगल क्रोशे से ज्वाइंट कर देंगे। अब हम इसी होल में फिर से तीन बार डबल क्रोशिया करेंगे। देखिए तो टोटल हमारे एक ही होल में छः बार हो जाएंगे। अब हम अगले वाले होल में इसी तरह से बनाएंगे, दो और ये तीन, और अब हम यहाँ पर चार चेन बनाएंगे और इस दो लूप को उठा करके इसके ऊपर सिंगल क्रोशिया कर देंगे और फिर से तीन डबल क्रोशे करेंगे। तो इसी तरह से अब हम हर एक इस जो हमारा जगह है जो हमारी, यहाँ पर हम हर एक बार इसी तरह से बना लेंगे, हर एक हॉल में इसी तरह से सेम बनाएंगे। तो अब ये राउंड पूरा हो गया और यहाँ पर मैं तीसरी चेन में जा कर के स्लिप स्टिच कर दूँगी। तो ये हमारा राउंड जॉइंट हो गया और एक चेन लेकर के धागा काट लेंगे। तो देखिए मैंने नोट भी लगा दी है पीछे ले जा करके और ये हमारी ड्रेस तैयार है। तो इसे छोटी और बड़ी कैसे बनाते हैं वो मैं दिखा देती हूँ। इसकी एक ही, हम एक ही जगह से छोटी बड़ी कर सकते हैं क्योंकि बाहर की पेटल सेम आएगी। और यहाँ से आप घेरा जितना छोटा रखेंगे इतनी आपकी ड्रेस छोटी होंगी और जितना बड़ा रखेंगे इतनी आपकी ड्रेस बड़ी होगी। तो आप एक या दो नंबर कान्हा जी के लिए बनाना चाहते हैं तो या आप यहाँ पर ऐसी प्लेन दो ही राउंड बनाइए, इसके बाद ये बना लीजिए। और एक राउंड यहाँ पर से भी कम कर दीजिए तो भी आपकी छोटी हो जाएगी, क्योंकि ये तीन राउंड एक और दो नंबर कान्हा जी में नहीं आएंगे, दो ही राउंड सिर्फ आप बनाएंगे। तो वाइट की ये जो आखिरी वाली राउंड जो है वो वाइट की बना दीजिए, इस तरह से आप छोटी बना लीजिए। और बड़ी बनाना चाहे तो यहाँ पर से आप घेरा बढ़ा दीजिए तो इस वाली पैटर्न बड़ी हो जाएगी। तो ये जो हमारी ड्रेस है वो चार और पाँच नंबर कान्हा जी के लिए है। और अगर आप घेरा चार और पाँच नंबर के लिए ही बनाना चाहते हैं लेकिन घेरा ही आप बड़ा रखते हैं तो आप इसे बड़ी भी इस तरह से ही बना लीजिए। और आगे भी मैंने कई सारी ड्रेसेस बना करके अपनी चैनल पे रखी है। देखिए ये यही ड्रेस है, लेकिन इसे हमने रेड और क्रीम कलर से बनाया है क्योंकि मेरे व्यूवर्स को हमेशा दो कलर देखने को मिले, इसीलिए मैं दो ही कलर में बनाती हूँ, क्योंकि अलग अलग दो रखती हूँ तो आपको कलर कॉम्बिनेशन का ज़्यादा पता चलेगा। और एक ये ड्रेस की एक बात और है कि जिन्होंने अभी अभी क्रोशिया सीखा है वो भी ये ड्रेस आसानी से बना सकते हैं, क्योंकि इसमें कोई बहुत ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, एकदम सिंपल है। और आगे भी मैंने ऐसी कई ड्रेसेस बना करके रखी है अपनी चैनल पे, तो आप ये सारी ड्रेस भी वहाँ पर जा कर के देखिए। तो आशा करती हूँ आपको मेरा सिखाने का तरीका समझ आ रहा होगा और आपको ये वीडियो कैसी लगी ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरी चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में बेल आइकॉन घंटी को भी प्रेस कीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ तो इसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.